हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल anoop study में। आज हम लोग जो है कि शुरू करेंगे जो है कि प्रश्न नंबर तीन से लेकर के जो है कि चार तक के प्रश्नों का सोल्यूशन इस वीडियो में मैं करा दूंगा, ठीक है। क्योंकि ज़्यादा हम लोग को समय लग रहा है, समय इसलिए ज़्यादा लग रहा है कि लगभग जो है कि प्रश्न नंबर तीन में आपके तीन क्वेश्चन हैं, तो तीन प्रश्न उसमें हो गए। प्रश्न नंबर चार में आपके दो क्वेश्चन हैं, यानी कि टोटल आपके पाँच प्रश्न हैं जो कि सिद्ध करने वाले हैं आपके जो है कि लगभग दो तीन क्वेश्चन आपको सिद्ध भी करना है। तो आप लोग पता ही होगा कि सिद्ध जो भी किया जाता है आपका समय ज़्यादा लगता है। तो सभी जो भी मैं जिस जो है प्रश्नों का मैं सोल्यूशन कराता हूँ उसका जो है कि नीचे डिस्क्रिप्शन में PDF लिंक दिया गया है, PDF लिंक पे आप सोल्यूशन उसका देख सकते हैं। वहाँ पे बेसिक चीज़ जो है विस्तार से बताया गया है कि जो है कैसे आपको सोल्यूशन करना है, पहले क्या आपका फाइंड किया जाता है, और मैं इस पे जब सिर्फ आपको सोल्यूशन बताऊंगा कैसे आपका सोल्यूशन किया जा रहा है, ठीक है। तो PDF में डिस्क्रिप्शन में PDF लिंक दिया गया है, उसका पासवर्ड है anoop study, पासवर्ड डालेंगे तो आपका तुरंत वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू कर लेते हैं प्रश्न नंबर तीन का क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। देखिए तो क्वेश्चन नंबर वन का क्या रहा है, देखिए दे रखा है कि यदि किसी समांतर श्रेणी का तीसरे, देखिए कभी भी चौथे, तीस, चौथे, पांचवें, छठवें यदि पद दे देता है ना तो तुरंत आपका वो हो जाएगी टी में चला जाता है। जैसे मान लो आ, थोड़ा समझिएगा गौर से, ठीक है, इसलिए मैं समझा रहा हूँ ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। तो जैसे आपका प्रश्न नंबर तीन होगा ना, और वैसे सेम प्रश्न नंबर तीसरे का जो है कि दूसरा भी होगा, जैसे पहला हम कराएंगे, ठीक है। तो थोड़ा जो है कि आप लोग गौर से समझिएगा। तो यदि आपसे पूछता है कि तीनवां पद पाँच है, जैसे मैं कह दूं कि किसी भी समांतर, कोई समांतर श्रेणी है जिसका चौथा पद जो है आपका सात है, चौथा पद मैं बोला हूं ना, तो टी फोर तुरंत लिखेंगे कितना है, सात। मैं बोला हूं क्या आपसे, ये मैं बोला हूं कि चौथा पद आपका सात है, तो समझ तुरंत समझ जाइए टी फोर जो है आपका कितना है, सेवन है। आहे में एन का वैल्यू तब तक कितना मिला, चार, और टी फोर का टोटल वैल्यू कितना हो गया, चार, जो है कि सात। और यदि मैं ऐसे कह देता हूँ कि टी टेन बराबर आपका एक सौ इक्कीस है, टी टेन नहीं, जैसे दसवां पद एक सौ इक्कीस हो गया, दसवां पद इक्कीस, एक सौ इक्कीस हो गया, तो आप तुरंत लिखेंगे टी टेन बराबर एक सौ कितना, इक्कीस। तो इसमें नंबर आपका दस हो गया तब तो ना, दसवां पद का रहा है, हाई हो जाएगा पूरा टी टेन का वैल्यू, ठीक है। तो ये तो उम्मीद होगी समझ गए ना, ठीक है ना। थोड़ा मुझे एग्जाम्पल देना पड़ता है ताकि आपको अच्छी तरह से जो भी मैं क्वेश्चन समझाऊं आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। पहले एग्जाम्पल बता दूंगा तो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये समझ गए ना कि टी फोर टी फाइव कब आप रखेंगे। तो दे रखा है कि किसी यदि किसी समांतर श्रेणी के तीसरे तथा सातवें पद क्रमशः अठारह और तीस है, करें तीसरा और सातवां पद आपको स्क्रीन पे दिख भी रहा होगा, ठीक है। तीसरा पद आपका अठारह है और सातवां पद आपका कितना है, तेरह है, तीस है। तो तीसरा पद मैं लिख नहीं रहा हूँ, डायरेक्ट मैं सोल्यूशन करा रहा हूँ, ठीक है। तो तीसरा पद यानी कि टी थ्री बराबर आपका कितना है, अठारह, ठीक है ना। और दूसरा दे रखा है आपका कि टी फोर, टी तीसरा सातवां टी सातवां पद दे रखा है तो टी सेवन आपका कितना है, तीस, ये दे रखा है ना। तो कह रहा है कि श्रेणी प्राप्त कीजिए। तो मेरे प्रिय छात्रों आप देखिए किसी भी ऐसे यदि दे देता है तो इसका श्रेणी आप तभी निकाल सकते हैं जब आपको ए मालूम हो और सार्व अंतर मालूम हो, यानी कि डी का वैल्यू और ए का वैल्यू हम लोग फाइंड कर ले तो आसानी से आप श्रेणी निकाल सकते हैं। ठीक है, मैंने क्या कहा, कहा कि जो भी आपको श्रेणी पता करना है तो श्रेणी सबसे पहले श्रेणी को पता करने के लिए सबसे पहले आपको ए का मान चाहिए और किसका, डी का, यानी कि हम लोग ए का और डी का मान निकाल ले तो आसानी से आप जो एक श्रेणी फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि प्रथम पद में जितना अंतर होगा उसको बार बार क्या कर रहे, करते रहिए, जोड़ते रहिए। ठीक है, तो हर हाल में आपको निकालना है ए का वैल्यू और किसका वैल्यू, डी का वैल्यू। ठीक है, प्रश्न नंबर इसमें एक में, तीसरे के एक में, इसलिए जो है कि मैं बिल्कुल विस्तार से बता रहा हूँ ताकि आपको दूसरे में ज़्यादा बताना ना पड़े। ठीक है, आप लगभग सोल्यूशन आप उनका कर लेंगे। देखिए तो ये आपका हो गया। तो टी थ्री, अब देखिए यनवा पद के लिए कहता है कि टी एन बराबर होता है A plus N minus one into क्या, डी, यही है ना। तो अब देखिएगा है ये टी थ्री है ना, तो तीसरे पद के लिए आपको क्या हो जाएगा, हो जाएगा टी थ्री बराबर होगा उसी तरह से ए प्लस एन, है ये फार्मूला पे हम लोगों को रखना है, तो ए प्लस एन, एन का वैल्यू कितना है थ्री, और माइनस वन आ इंटू डी, डी भी तो पता नहीं है, तो यह हो जाएगा टी थ्री आपका हो जाएगा एनवा के रूप से, टी थ्री आपका हो जाएगा ए प्लस हाई घटा दो तो टू डी, समीकरण नंबर कितना बन गया एक। ये तो समझ में आया ना, ये तो आपको अच्छी तरह से बिल्कुल समझ में आ गया कि मैं क्या किया हूँ। ठीक है, अब लेकिन टी थ्री का वैल्यू कितना दे रखा है अठारह, तो इसको मैं हटा दे रहा हूँ, यहाँ पर कितना रख दूंगा अठारह। ये तो समझ में आ गया, समीकरण नंबर एक बन गया। अब ये कह रहा है कि टी सेवन सातवां पद आपका दे रखा है ना, तो टी सेवन कितना, टी सेवन उसी फार्मूले पर अब आपका हो जाएगा T seven is equal to हो जाएगा आपका A plus N minus one, तो एन का वैल्यू यहाँ पर कितना है सेवन आ माइनस वन इंटू डी, ये कंफर्म हो रहा है। और टी सेवन कितना, यानी सातवां पद कितना दे रखा है तीस आपका दे रखा है, तो ए प्लस सात में से एगो घटेगा कितना छः गो, समीकरण नंबर कितना हुआ। ये तो आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा है ना कि कैसे जो है सोल्यूशन करा रहा हूँ आपको। इस टाइप का कोई भी आपका क्वेश्चन है, अभी दूसरा क्वेश्चन आएगा अभी इसका इसी टाइप का सेम है, आपको वैसे ही फाइंड करना है। ठीक है, इतना कंफर्म हुआ। अब इसके बाद आपको हर हाल में इन दोनों समीकरणों से निकालना है ए का मान और किसका मान, डी का मान। ठीक है ना, चलिए तो बहुत अच्छी तरह से हम लोग निकालेंगे। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूं कि समीकरण कम इसमें घटा दूं, एक में से समीकरण दो को घटाने पर, ठीक है ना, घटाने पर। तो समीकरण एक में से समीकरण दो को मैं घटा रहा हूँ, ठीक है? तो घटाएँगे तो क्या मिलेगा देखिए, आठ, इधर देखिए ये लेफ़्ट हैंड साइड, ये right hand side, left hand side, right hand side, तो अठारह माइनस तीस, ये ठीक है। और हाँ आप नहीं है ना तो साथ में रख करके घटा सकते हैं दोनों समीकरण को एक साथ लेकर के, लेकिन मैं इधर का इधर घटा दे रहा हूँ, इधर का इधर, ठीक है, ताकि आपको समझने में हो सकता है डिफिकल्ट भी हो जाए वैसे। तो अठारह माइनस तीस हो गया, आ, इसको घटा दीजिए ए प्लस टू डी, आ इसके बाद घटाना है तो माइनस लगा, इसको घटाना है ना तो आप घटा देंगे ए प्लस छः डी। अब हाँ, अब आप ये सोच रहे होंगे ना कि आप ये सोच रहे होंगे सर हाई जो माइनस लगा है कहाँ यहाँ पर कोष्टक में बंद हो गया है, क्यों नहीं उसको अलग छोड़ दिए। हाँ, यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा बच्चों को कंफ्यूजन ये होता है कि देखिए जब बाहर आपका माइनस आता है और उसके आगे वाले में यदि दो पद आते हैं, कितने पद, दो पद तीन पद आते हैं, तो पहले माइनस है तो यहाँ पर आपको कोष्टक लगाना पड़ेगा, क्योंकि जब माइनस आता है तो मल्टीप्लाई करने के बाद चिन्ह को क्या कर देता है, चेंज कर देता है, ठीक है ना, आप लोगों को तो ये पता होगा। अब ये घटाएंगे घटाएंगे तो आप लोग कितना हो जाएगा, दस में से आठ घटा कितना हो जाएगा दो, और ये आपका हो जाएगा एक, माइनस कितना हुआ बारह, ये कंफर्म है। ए प्लस टू डी, ये minus multiply minus A minus कितना हो जाएगा छः डी, ए से क्या हुआ कट गया, ठीक है मेरे प्रिय छात्रों, आपका हो जाएगा माइनस बारह इजकल टू, इसको जरा घटा देंगे तो आपका हो जाएगा माइनस कितना हो जाएगा मेरे प्रिय छात्रों फोर, माइनस माइनस क्या हुआ कट गया, ये ठीक है ना, समझ में आ रहा है। हाई चार से बारह को कटाइए, चार तीन है बारह, डी बराबर कितना हुआ बारह। हम लोग को डी तो मालूम हो, मालूम हो गया ना, लेकिन अभी ए पता, ए पता नहीं है, तो ए निकाल लेंगे तो आसानी से हम लोग श्रेणी पता कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो हम लोग ए पता पता करते हैं, तो हाई डी का मान किसी समीकरण में रख दीजिए, या तो पहले में रख दीजिए या तो दूसरे में रख दीजिए, आपका फाइंड हो जाएगा। तो चलिए हम लोग रखते हैं समीकरण नंबर ए में रख, समीकरण ए में भी रख सकते हैं, एक में भी रख सकते हैं और दो में भी, किसी में भी आप रखेंगे तो मान आपका एक ही आएगा। ये नहीं कि मैं समीकरण एक में रख रहा हूँ तो मान मेरा कुछ और आ रहा है, समीकरण दो में आप रखेंगे तो मान कुछ और, नहीं, सेम मान आपका आएगा, ठीक है। तो चलिए हम समीकरण एक में रखते हैं, तो समीकरण लिख, यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है, लिखना, लिखना है आपको कि समीकरण एक में डी बराबर तीन रखने पर, PDF में आप देख सकते हैं, PDF का सॉल्यूशन आप देख सकते हैं, ठीक है मेरे प्रिय छात्रों, ठीक है। इसमें क्योंकि मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है ना, उसमें आप, मैं पूरा जो है कि आपको अच्छी तरह से समझाया भी हूँ, समझाना क्या है उसमें तो आपका सॉल्यूशन किया गया है तो आपको समझ में अच्छी तरह से आ जाएगा कि मैं क्या क्या उसमें किया। तो डी का वैल्यू पता हो गया, तो चलिए समीकरण एक में रख दीजिए, यहाँ पे समीकरण एक यही है ना, तो अठारह is equal to A plus two multiply D का वैल्यू क्या पुट करना है तीन ना, तो यहाँ पर रख देंगे क्या तीन, तो ये हो जाएगा अठारह is equal to A plus दो तीन दूनी के छः, इधर भेज दीजिए तो अठारह माइनस ये, सॉरी अठारह हो जाए, ये प्लस में इधर है माइनस छः is equal to ये कंफर्म है, ये आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा है ना। अब यहाँ से आपका घटाएंगे आप तो हो जाएगा बारह बराबर क्या ए, या हम लोग इसको लिख सकते हैं ए बराबर कितना बारह। अब ये देखिए इतना तो निकल गया ना, तो इतना तो आपका निकल गया, यानी कि ए का मान और डी का मान अब निकाल लिए ना, तो अब श्रेणी क्या होगी, अब श्रेणी क्या मिलेगा, अब श्रेणी आप लोग कैसे निकालेंगे, देखिए श्रेणी का तो एक फार्मूला भी है, आ, आ, जो है कि PDF में जो है फार्मूला मैं रखा भी हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए कैसे निकालें। तो पहले तो पहला पद होता है, जो पहला पद होगा वो पहला का पहला पद कहलाता है, यानी जो पहला, पहली बार आप लिखेंगे तो वह ए का वैल्यू होता है, ए का वैल्यू पहला होता है ना, तो ए का वैल्यू कितना आया है बारह, एगो बारह हो गया। अब आगे वाला मान निकालने के लिए सार्वंतर को इसमें क्या करते जाइए, जोड़ते जाइए। तो बारह सार्वंतर कितना है भाई तीन, तो बारह तीन कितना हो जाएगा पंद्रह। सार्वंतर आगे वाले में सार्वंतर हमेशा आप जोड़ते जाएंगे, ठीक है ना, प्लस में कर दीजिए, ठीक है, बारह प्लस आपका आंसर प्लस में दिया तो मैं प्लस में कर देना हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर बारह प्लस हो गया पंद्रह, ठीक है। आ, इसके बाद क्योंकि बारह में तीन जोड़ेंगे, सार्वंतर तीन है ना, तो बारह तीन पंद्रह हो जाएगा। अब पंद्रह में तीन जोड़ेंगे तो अठारह हो जाएगा, अठारह में तीन जोड़ेंगे तो आपका इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस में तीन जोड़ेंगे तो आपका कितना हो जाएगा चौंतीस, नहीं भाई चौबीस हो जाएगा, प्लस डैश डैश यहाँ तक, ठीक है। यानी कि ऐसे आपका श्रेणी बन जाएगा, मिस्टेक नहीं है ना। <coughs> आज तीन ग्यारह ग्यारह तीन चौदह, ग्यारह तीन चौबीस, ठीक है। तो <coughs> ये आपकी श्रेणी रही, ठीक है, ये आपका श्रेणी बन गया, यानी कि यही हम लोग का क्या हो गया आंसर फाइंड हुआ। तो उम्मीद हो मेरे प्रिय छात्रों आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया है ना। और हाँ, वास्तव में आपको अच्छी तरह समझ में आया तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, एक बार तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, ये प्रश्न नंबर तीसरे का पहला रहा, अब दूसरे का सोल्यूशन क्या है जरा देखिए। हाँ, दूसरे में क्या दे रखा है देखिए मैं बता दे रहा हूँ। कह रहे कि ए, एक समांतर श्रेणी का तीसरा पद सात है, तो सातवां पद तीसरे पद के दोगुने से दो अधिक है, ठीक है। तो उसका प्रथम पद और सार्वंतर, देखिए अब क्या करना है इसमें, तो ये भी आप सोल्यूशन कर सकते हैं, सेम प्रोसेस आपका यही सब चलेगा, ठीक है। तो आपको इसमें श्रेणी नहीं पूछा है, अब दूसरे में आपको श्रेणी फाइंड नहीं करना है, अब आपको निकालना है क्या, सिर्फ आपसे पूछ रहा है कि प्रथम पद जरा बता दीजिए और सार्व अंतर, यानी कि ए का मान और डी का मान सिर्फ पूछा है, आपसे श्रेणी इसमें नहीं पूछा है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं, ये तो आप ऐसे लिख लेंगे, ठीक है, मैं सोल्यूशन सिर्फ करा दे रहा हूँ। चलिए वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, एक बार तो लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर हम चलते हैं भाई आ, दूसरे पे कि तीसरे का दूसरे का सोल्यूशन क्या है, ठीक है। तो चलिए आते हैं अब इसके बाद दूसरा कह रहा है कि एक श्रेणी, एक समांतर श्रेणी का तीसरा पद, ठीक है ना, एक समांतर श्रेणी का तीसरा पद सात है, तीसरा पद सात है ना। देखिए तो यहाँ पर लिखेंगे तीसरा पद, ऐसे आप लिखेंगे, ठीक है, लिखेंगे तीसरा पद टी थ्री बराबर सेवन, ठीक है, ऐसे आप लिखेंगे। लेकिन मैं लिख दे रहा हूँ सिर्फ T three is equal to कितना है, सेवन, इतना हो गया। अब इसके बाद हम लोग इससे थोड़ा फाइंड कर लें, समीकरण नंबर एक बना लें, इसके बाद आगे जो कर रहा है प्रश्न उसके अनुसार चलेंगे। तो इससे हो जाएगा टी थ्री बराबर हो जाएगा ए प्लस एन का वैल्यू कितना है भाई, हाई एन का वैल्यू होता है ना थ्री माइनस वन इंटू क्या डी, और टी थ्री का मान कितना है seven is equal to A plus high घटा दीजिए टू डी, समीकरण नंबर कितना एक। अच्छी तरह समझ में आ रहा है ना। अब इसके बाद आगे क्या कह रहा है वो देखिए, कह रहा है कि सातवां पद तीसरे पद के दुगुने से दो अधिक है। सातवां पद जो है क्या कहे, तीन गुने से दो अधिक है। सातवां पद, चौथा पद, सातवां पद ना, तब तो टी सेवन जो कह रहा है कि तीसरे पद के, देखिए क्वेश्चन में क्या है, जरा क्वेश्चन को गौर से पढ़ेंगे तभी समझ में आएगा क्या करें। कहीं सातवां पद तीसरे पद के, सातवां पद जो है, है तीसरा जो पद है इससे तीन गुने से दो क्या है अधिक है, तीन गुना ना, तो तीसरे से तीन गुना, तो तीसरा, तीसरा पद सात है ना, तो तीसरे से यानी कि सात से क गुना कह रहा है, तीन गुना से कितना अधिक है, दो अधिक है। ये आपका जो बना है ये समझ में आ रहा है। करेगी जो तीसरा पद है, तीसरे यानी सातवां जो पद है तीसरे पद के तीन गुने से, तो तीन से मैंने गुना कर दिया, ठीक है, तीन गुना का मतलब तीन, चार गुना का मतलब चार से गुना, ठीक है। तो इसमें तीन से क्या कर, ये तीन गुना है तीसरे पद का, यानी कि तीसरे पद का ये तीन गुना है सातवां पद, तो तीसरा पद आपका सात है, तो तीन गुना का मतलब सात गुणे तीन हो गया, ठीक है ना। ये ज़्यादा चीज़ें जो एक बच्चों को समझ में आती नहीं है, इसलिए थोड़ा मैं धीरे धीरे बता रहा हूँ। आप प्लस कितना अधिक है, दो अधिक है, तो दो मैंने क्या कर दिया है, जोड़ दिया है। यदि पाँच अधिक होता तो मैंने पाँच क्या कर दिया तो जोड़ दिया होता, ठीक है। तो ये टोटल वैल्यू क्या हो जाएगा, सात तिरीके इक्कीस हो, इक्कीस दो कितना हो जाएगा भाई, तेईस, यानी कि टी सेवन जो है यानी कि सातवां जो पद है आपका कितना होगा, तेईस होगा। ये कंफर्म है, ये आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा है ना। अब चलिए इसी फॉर्म पे अब हम बदलेंगे, तो यहाँ से हो जाएगा T seven is equal to हो जाएगा ए प्लस नंबर आपके कितने हैं सेवन, ठीक है, माइनस वन इंटू डी, ठीक है मेरे प्रिय छात्रों। अब ये आपका टी सेवन का वैल्यू कितना दे रखा है तेईस, is equal to A plus ये घटा देंगे तो आपका हो जाएगा छः डी, समीकरण नंबर क्या बन गया दो। ये कंफर्म है, ये आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद समीकरण एक में से समीकरण दो को क्या किए थे हम, घटाए थे, या आप, आप जो है समीकरण दो में से समीकरण एक को भी घटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है भाई, सेम प्रोसेस आपका आएगा, सेम आंसर आएगा, ठीक है। तो चलिए इस बार मैं क्या करता हूँ कि समीकरण दो में से जो है कि समीकरण एक को घटा देता हूँ, समीकरण दो में से समीकरण एक को क्या करता हूँ, घटा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा तेईस, इसको घटाइए तो माइनस सेवन हो जाएगा, इजकल टू ये आपका है ए प्लस छः डी, ठीक है। इसके बाद घटाना है तो माइनस, इसको घटाना है तो यह हो जाएगा ए प्लस टू डी। देखिए जैसे ही आपका पहला सोल्यूशन कराया गया है वैसे ही सेम मैं एक इसको लेकर चल रहा हूँ, तो इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा सोलह is equal to, ये आपका कितना हो जाएगा भाई, आ, इसको पहले तो तोड़िए तो सही, डी माइनस ए और माइनस कितना हो जाएगा टू डी, ये कंफर्म हो रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, सोलह हो जाएगा, ए से क्या होगा मेरे भाई, कट जाएगा, ये छः में से दो घटा दो आपको कितना हो जाएगा फोर डी, ठीक है ना। अब ये हो जाएगा चार चौक कितना भाई सोलह, डी का मान कितना आया चार आया, ये कंफर्म हो रहा है, ठीक है। डी का मान कितना आ गया चार, ठीक है ना। अब डी का तो मान निकाल दिए, अब ये याद है ना क्वेश्चन नंबर वन में क्या किए थे तीसरे के, अब यही डी का वैल्यू किसमें, एक में या दो में, मैंने जो एक पहले में एक में रखा था ना, इसमें दो में रख कर दिखा देता हूँ ये सही आ रहा है या गलत। हो सकता है आप, आपको जो है कन्फ्यूजन भी हो रहा होगा कि सर जो है पहले में क्यों रख रहे हैं बार बार, क्यों नहीं दूसरे में रख, एक बार इस बार जो है दूसरे में मैं रख दे रहा हूँ। तो डी का वैल्यू दूसरे में रखेंगे तो आपका हो जाएगा सेवन, नहीं दूसरा नहीं, ये प-, ये है ना दूसरा, यहाँ पर लिख लेंगे समीकरण दो में डी बराबर चार रखने पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग का टच डिस्प्ले नहीं है ना कि ऐसे जो है कि लिखना ना पड़ेगा। चलिए यहाँ पर बात करते हैं डी बराबर कितना, चार जो है कि समीकरण नंबर दो में हम लोग रखेंगे, तो ये आपका हो जाएगा तेईस is equal to A plus four गुणे डी का वैल्यू कितना है चार, ये कन्फर्म है। अब ये हो जाएगा तेईस गुणे ए प्लस नहीं तेईस is equal to है ए प्लस ये चार छः कितना हो जाएगा चौबीस, ठीक है। तो ये हो जाएगा तेईस, इसको इधर भेज दीजिए तो माइनस चौबीस हो जाएगा is equal to ए, ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस में होगा ना, माइनस वन is equal to कितना हो जाएगा, ये कंफर्म हो रहा है आपको, ठीक है। यानी कि आपका क्या क्या आया, आपसे पूछ रहा था कि प्रथम पद, तो आपका प्रथम पद क्या मिल गया, प्रथम पद ये होता है ना, तो ए का वैल्यू कितना मिल गया मेरे प्रिय छात्रों, ए, ठीक है। और इसके बाद करें सार्वंतर पता करिए, तो सार्वंतर कितना था, तो सार्वंतर आपका डी होता है ना, तो सार्वंतर डी का मान वैल्यू कितना फाइंड हुआ है फोर, तो ये रहा आपका आंसर, ठीक है। ये सभी चीज़ें आपको अच्छी तरह समझ में आ रही होगी, ठीक है ना। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर तीसरे का आपका दूसरे का सोल्यूशन रहा। अब इसके बाद मैं लेकर चलता हूँ आपको क्वेश्चन नंबर तीसरे का तीसरे का सोल्यूशन, ठीक है ना। तो वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते जाइए। और चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर तीसरे का, ये आपका दूसरा रहा। उम्मीद होगी फ्रेंड्स ये दोनों क्वेश्चन जो है कि आपको अच्छी तरह समझ में आ भी गए होंगे, क्योंकि दोनों का प्रोसेस लगभग सेम था। अब यही से मान लीजिए इसमें आपसे पूछता है कि श्रेणी ज्ञात कीजिए, तो बस कुछ नहीं करना था, ए वाले में जो है कि सार्वंतर को क्या करते जाएंगे, जोड़ते जाएंगे, ठीक है। तो इसमें श्रेणी नहीं पूछ रहा था तो हम लोग श्रेणी फाइंड नहीं करेंगे। चलिए इसके बाद तीसरा क्या कर रहा है वो देखिए, दे रखा है किसी समांतर श्रेणी का तीसरा पद पहले पद का चार गुना है। देखिए भाई फिर तीसरा जो पद है ना, पहले पद का क्या गुना है, चार गुना है।
तो यहाँ पर तीसरा पद पहले पद का चार गुना, उसके बाद क्या पूछ रहा है, तथा छठवां पद सत्रह है, छठवां पद कितना है, सत्रह है, तो श्रेणी ज्ञात कीजिए। आपसे पूछ रहा है कि आपको श्रेणी पता करना है कि श्रेणी आपका क्या होगी। तो श्रेणी पता करने के लिए आपको क्या क्या चाहिए, आपको सबसे पहले ए का वैल्यू और डी का वैल्यू पता करना है ना कि आपका कितना होगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं, करें तीसरा पद पहले पद का चार गुना, तीसरा पद जो है पहले पद का कितना है, चार गुना। किसी समांतर श्रेणी का तीसरा पद पहले पद का चार गुना तथा छठवां पद सत्रह है, तो श्रेणी ज्ञात कीजिए। आपको श्रेणी पता करना है कि श्रेणी आपकी क्या होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे कि टी थ्री is equal to क्या, टी वन। तीसरा पद दे रखा था ना, तीसरा पद पहले पद का चार गुना है, तीसरा पद पहले पद का चार गुना, तीसरा पद जो है पहले पद का कितना है, चार गुना। जरा गौर समझिएगा, ये जो तीसरा जो पद जो है टी थ्री जो है, पहले तो मैं इक्वल कर दिया हूँ कि T one is equal to T three बराबर क्या, टी वन, ये ये तीसरा पद है, ये पहला पद, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, ये आपका है तीसरा पद, तीसरा पद, और ये आपका है पहला पद, ठीक है। अब ये कह रहे तीसरा जो पद है पहले पद से ये क गुना था, चार गुना, ये पहले पद से कितना है, चार गुना, तो पहला पद आपका तो ए होता है ना, ठीक है। और ये तीसरा पद है तो तीसरा पद टी टी थ्री निकालेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, आपका टी थ्री निकालेंगे तो हो जाएगा A plus N minus one होता है, यानी कि एन का वैल्यू थ्री है ना, और माइनस वन इंटू क्या, डी। अब ये करें तीसरा जो पद है पहले पद का हाई जो तीसरा पद है ये चार गुना है पहले से, तो इसको भी बराबर करने के लिए कितने से गुणा मेरे प्रिय छात्रों, चार से गुणा, ठीक है। ये थोड़ा आप ध्यान से यहाँ पर समझेंगे तो आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा। करे तीसरा जो पद है पहले पद से चार गुना, यानी कि जो तीसरा पद है पहले वाले पद से पहले से चार गुना है, तो इसको भी बराबर करने के लिए इसमें भी तो चार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो पहला पद यहाँ पर मानेंगे आप कि माना पहला पद, पहला पद क्या मानेंगे आप, ए, ठीक है, तथा सार्वंतर क्या होगा, डी होगा, सार्वंतर तो डी होता ही है। तो पहला पद आपका ये हो गया, तो आपका ये इसमें चार से गुणा करेंगे क्योंकि ये आपको, आपको जो है कि इन दोनों को क्या करना है, इक्वल करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ए प्लस, ये तीन में से एक घटेगा तो क्या हो जाएगा, टू डी इजकल टू ये आपका कितना हो जाएगा, फोर ए, ये कंफर्म है। इसके बाद इसको, इसके बाद इसको इधर भेज देंगे तो आपका हो जाएगा टू डी और ये प्लस वन ए है, इधर आएगा तो minus four A is equal to कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा टू डी और ये घटेगा तो minus three A is equal to क्या हो जाएगा आपका जीरो, ठीक है। ये इसके बाद ये नहीं है तो इसको उधर ही छोड़ दीजिए, इससे अच्छा इसी को कर दीजिए, ठीक है। और टू डी बराबर हो जाएगा फोर ए, ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस ए, और ये हो जाएगा आपका क्या, टू डी बराबर हो जाएगा फोर ए यानी कि थ्री ए, ठीक है। तो यहाँ से आपका ए निकालेंगे तो गुणांक हटेगा तो ये हो जाएगा दो बटा में तीन डी, ठीक है ना। ये आपका बन गया समीकरण नंबर कितना आपका एक। ये आपको समझ में आ रहा है कि दो बटा में तीन डी, ये समीकरण नंबर कितना हुआ ए, यानी कि ए का वैल्यू आपका पता हो गया दो बटा में तीन डी is equal to ए, ठीक है। अब देखिए, अब प्रश्न में दे रखा था कि छठवां पद सत्रह है, छठवां पद ना तो टी सिक्स बराबर कितना है सत्रह, टी सिक्स बराबर छठवां पद आपका सत्रह है, तो टी टी सिक्स बराबर सत्रह हो गया, तो यहाँ पर हो जाएगा टी सिक्स फार्मूले के अनुसार अब मैं लेकर चल रहा हूँ A plus N minus one होता है ना, तो एन का वैल्यू कितना है छः, तो यहाँ पर एन को मैं हटा दे रहा हूँ, यहाँ पर कितना रख दीजिए छः, आई इंटू डी का तो वैल्यू डी है यहाँ पर, और टी सिक्स यानी छठवां पद कितना है आपका सत्रह is equal to. अब देखिए इसमें ए का तो वैल्यू पता है, ए का वैल्यू आपका आया है टू डी बटा में थ्री, नहीं टू बटा में थ्री इंटू डी, तो ये आपका हो जाएगा टू बाई थ्री इंटू कितना डी, आप प्लस ये घटेगा तो आप कितना हो जाएगा पाँच डी। ये आपको कंफर्म समझ में आ रहा होगा, ठीक है ना। तो इसके बाद आपको क्या करना है, सत्रह is equal to हो जाएगा, मल्टीप्लाई करिए, आपको हर हाल में ए का वैल्यू और डी का वैल्यू तो चाहिए, तो ये आपका तीन पचे पंद्रह यानी टू डी प्लस तीन पचे कितना हो जाएगा पंद्रह डी बटा में कितना तीन, मल्टीप्लाई करा दीजिए तो तीन सत इक्कीस को एक हासिल दो हुआ, तीन एकम तीन दो कितना पाँच is equal to, ये दोनों जुटेगा तो कितना हो जाएगा सत्रह डी, तो सत्रह एकम सत्रह, सत्रह तिया इक्यावन, यानी कि डी बराबर कितना तीन, यानी कि डी का तो मान तीन आ गया, डी का मान कितना आ गया तीन। अब यही डी का मानवा हमें रख देंगे तो किसका मान निकल जाएगा, ए का मान निकल जाएगा कि नहीं। तो अब डी का मान रख दीजिए, तो यहाँ पर आप लिखेंगे कि समीकरण एक में डी बराबर कितना रखेंगे हम तीन रखने पर, ठीक है ना, मैं रख दे रहा हूं यहाँ पे। तो यहाँ पर two by three multiply D का वैल्यू कितना है थ्री is equal to कितना ए, तीन से तीन का हुआ कट गया, यानी दो, दो बराबर कितना हुआ ए, यानी कि ए का वैल्यू दो आया और डी का वैल्यू कितना आया तीन। और कह रहा था क्या, कह रहा था कि श्रेणियां जरा ज्ञात कीजिए, इन्हें पूछ रहा था आपसे, आ, कह रहा था कि श्रेणी ज्ञात कीजिए। श्रेणी ज्ञात करना है तो श्रेणी ज्ञात करने का मतलब अभी हम लोग फाइंड किए हैं श्रेणी, ठीक है ना, पहले में। तो श्रेणी ज्ञात करने का मतलब क्या हुआ कि ए का वैल्यू यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ श्रेणी, ठीक है, यहाँ पर दिख भी रहा होगा, और यहाँ पे श्रेणी मैं लिख देता हूँ, ठीक है। तो श्रेणी आपका क्या हो जाएगा, पहले पद में सार्वंतर को जोड़ते जाइए तो पहला पद कितना है आपका दो, ये पहला पद तो दो होगा, इसके बाद सार्वंतर जोड़ते जाइए, आ दो में सार्वंतर कितना है तीन, आ तीन आ दो कितना हो जाएगा पाँच, आ पाँच में सार्वंतर और जोड़िए पाँच तीन आठ, आठ में सार्वंतर जोड़िए कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह आ तीन कितना हो जाएगा चौदह, चौदह तीन कितना हो जाएगा सत्रह, सत्रह तीन कितना हो जाएगा इक्कीस, डैश डैश डैश, ये रहा आपका क्या आंसर, यानी कि ये रहा आपका आंसर। ठीक है मेरे प्रिय छात्रों, उम्मीद होगी कि आपको अच्छी तरह से सभी चीज समझ में आ रही है। ठीक है, आंसर आपका प्लस में दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, प्लस में कर दो। ठीक है, यानी कि आपका ये आंसर हो गया उम्मीद होगी ये समझ में आ गया होगा। आपका होगा दो, पाँच, आठ, ग्यारह, चौदह, यानी कि प्रत्येक में जो है कि आप कितना कितना तीन तीन आप जोड़ते, यानी प्रत्येक आगे वाली संख्या में तीन तीन क्या करते जाएंगे, जोड़ते जाएंगे, क्योंकि ये आपकी क्या बन रही है, श्रेणी। उम्मीद होगी फ्रेंड्स ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है, ठीक है। चलिए PDF से आप देखते नहीं, PDF से विस्तार द्वारा कैसे कराया गया है, ठीक है ना। चलिए तो ये आपका सोल्यूशन रहा। बढ़ते हैं इसके बाद क्वेश्चन नंबर जो है कि आपका ये तीसरे का तीसरा आपका कंप्लीट हुआ। अब चार में प्रवेश करते हैं कि क्वेश्चन नंबर चार का पहले क्या है, ठीक है। चलिए वीडियो को शेयर एक बार जरूर कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए दोनों का प्रोसेस सेम ही चलेगा। प्रश्न नंबर पहले का, चौथे का पहला और लगभग दूसरे का दूसरा भी दोनों का सेम ही चलेगा, यानी कि जिस तरह सोल्यूशन मैं कराऊंगा क्वेश्चन नंबर चार का पहला वैसे ही पांचवें को मैं लेकर चलूंगा, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन क्या दे रखा है देखते हैं भाई। स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा क्वेश्चन भाई। कह रहे किसी समांतर श्रेणी का पीवा पद वन बाई क्यू, देखिए पीवा पद दे रखा है ना, यानी टीपी बराबर वन बाई क्यू दिया है, तथा क्यूवा पद यानी कि टी क्यू बराबर वन बटा में पी हो तो सिद्ध कीजिए कि क्यू इंटू वन वा पद एक होगा। बस आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। देखिए कह रहा है कि टीपी, टीपी दिया है या टी क्यू, हाँ टीपी जो दिया है, टीपी पद है आपका एक बटा में कितना क्यू, ठीक है ना। और एक ही बात कह रहा है कि जो टी क्यू है इसका है एक बटा में कितना पी, है ना। आ, इसके बाद दे रहा है कि जरा ये बात ये सिद्ध कीजिएगा कि टी या पी या इंटू क्यू, यही है ना, पी इंटू क्यू, हाँ है टी रहना चाहिए, यानी कि जो पी क्यू है, पी क्यूवा पद जो है आपका कितना होगा, एक होगा। यानी कि हाँ ये क्या करना है, सिद्ध करना है। सिद्ध करने का मतलब क्या हुआ, यानी कि जब इसको सिद्ध करेंगे तो क्या क्या चाहिए आपको, टीपी टी क्यू बराबर ए प्लस यन, तो यन का वैल्यू हाई पी क्यू है ना, और माइनस वन आई इंटू कितना डी, यानी कि हम लोगों को ए का डी का मानवा यदि पता चल जाए तो आसानी से हम लोग इसको सिद्ध कर सकते हैं, यानी कि इसमें रख करके ए और डी का मान रखेंगे या हल करेंगे तो आपका कितना आएगा एक। तो आसानी से हम लोग क्या कर सकते हैं, सिद्ध कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हम लोग को इसी तरह से सॉल्यूशन करना है, इसी तरह से क्या करना है, सॉल्यूशन करना है, आप फटाक से अपने आप आ जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए पहले तो इसको हम लोग निकाल लें, समीकरण एक बना लें, इससे समीकरण दो बना लें, और एक ही साथ दोनों का कर दें, हल कर दें, और नहीं तो एक ही दो को बना लीजिए। तो यहाँ पर हो जाएगा टी क्यू है ना, तो इसका फिर बनाएंगे तो बनेगा आपका टी क्यू, क्यों ना पर बनेगा, अभी फार्मूला चला था ना, टी एन बराबर A plus N minus one into का डी, ये ना फार्मूला है वहाँ पर के लिए, यानी कि वहाँ पर वाला फार्मूला लगा दीजिए, तो हाई हो जाएगा टी की टी पी बराबर हो जाएगा ए प्लस यन, यन का वैल्यू क्या रखेंगे, हाँ यन का है ना नीचे वाला, देखिएगा हाँ टी के साथ हवा जो है यह यन का होता है, तो यन का मतलब का पी और माइनस वन आई इंटू डी, इतना ठीक है। आ हाई हो जाएगा टी क्यू, टी पी है ना, तो टी पी का वैल्यू है एक बटा में कितना Q is equal to A plus P minus one I into कितना डी, ये ठीक है।
आपको ये समझ में आ रहा है ना। अब इसके बाद ए वाला इधर ही भेज दीजिए, तो वन बटा में क्यू, हाई प्लस में इधर आएगा तो minus P minus one, high plus में इधर आएगा तो माइनस होगा, आ पी माइनस वन आ इंटू कितना डी, I equal to high कितना ए। समीकरण नंबर क्या बन गया एक, यानी कि ए को इधर ही छोड़ दिया, इसको बेचारे को इधर भेज दिए, ठीक है। तो हाई इतना हो गया। आ इसके बाद क्या कह रहा है वो देखिए, आ क्यूआ पद के लिए अब निकालेंगे ना, आ क्यूआ पद निकाल करके उसी में एक मानवा क्या करेंगे हम लोग रख देंगे, ठीक है। अब देखिए, अब टी क्यू, क्यू के लिए आएंगे तो वन बटा में कितना है पी, वन बटा में पी है, तो फार्मूला डायरेक्ट रख दीजिए यहाँ पर। तो टी क्यू के लिए यानी कि हो जाएगा ए, ए प्लस यन, तो यन का वैल्यू कितना है क्यू आ माइनस वन आ इंटू कितना डी। अब इसी से देखिए ए बराबर इतना आया है तो ए का वैल्यू अब इसी में उठाकर रख दीजिए, तो हो जाएगा टी क्यू का वैल्यू कितना है एक बटा में कितना पी इजकल टू ए का मान यही है ना, तो वन बटा में क्यू आ माइनस पी आ कोष्टक में वन आ इंटू डी, ठीक है, आ प्लस आ हाई है आपका Q minus one into D, ठीक है। ये तो आपको समझ में आ रहा है ना। तो ये आपको आपका जो है कि इतना रहा। इसके बाद दोनों में से हम लोग क्या कर दें, दोनों में से इन दोनों को एक साथ, कहा है कि इसमें भी डी है इसमें भी डी है, तो इन दोनों को एक साथ ले लीजिए ताकि डी आसानी से कॉमन हो जाए। आ इस बेचारे को इधर भेज दीजिए तो वन बटा में हो जाएगा पी, आ इधर प्लस इधर आएगा तो माइनस वन बटा में क्या हो जाएगा क्यू इजकल टू, ठीक है। अब इन दोनों में से कॉमन लेंगे, हेमे से डी हेमे से डी कॉमन लेंगे तो हाई देखिए हाई बाहर वाला माइनस है ना, बाहर का है माइनस है, तो एक बार मैं विस्तार से कर दे रहा हूँ इसको, ठीक है। तो हाई माइनस हो जाएगा पी माइनस वन, हाई प्लस है तो प्लस लगा लीजिए, हाई क्यू माइनस कितना हो जाएगा वन, आ डी ए में से इसमें से भी इसमें से भी दोनों में से डी का होगा बाहर चला गया। अब इसको तोड़ दीजिए, हाई दोनों का एलसीएम ले लीजिए, नहीं है तो इसका इसका एलसीएम आपका पी क्यू होगा कि नहीं होगा, ठीक है, एलसीएम पी क्यू हुआ। आप पी क्यू जब हो गया तो पी से पी कट जाएगा, आपका क्यू बच जाएगा, क्यू से क्यू कटेगा तो पी, पी एकम पी, यानी कि हाई हो जाएगा पी, तो हाई हो जाएगा। अब तोड़िए इसको तो हाई हो जाएगा माइनस पी, हाई हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, आप प्लस हाई हो जाएगा क्यू, ठीक है, आ यह हो जाएगा माइनस वन, ये कंफर्म है, इंटू का बना डी, तो हाई वन से वन का हुआ कट गया ना, तो आपका बच गया का, यहाँ पर देखिए क्यू माइनस पी आ बाटा में पी क्यू हुआ कि नहीं हुआ, आ बराबर हाई सजा दीजिए जरा इसको, क्यू को पहले रख दीजिए, हाई पी को बाद में रख दीजिए, तो पी क्यू माइनस पी हो जाएगा इंटू डी, आ हाई हे से हाई का होगा कट जाएगा, तो एक बटा में पी क्यू बचा कि नहीं बचा, तो हेजा हो जाएगा एक बटा में P Q I equal to कितना डी, आ हाई हो गया समीकरण नंबर कितना दो, ठीक है। इतना तो आपको समझ में आया। देखिए डी का तो मान इतना निकल गया, लेकिन अभी ए का बचा हुआ है, ए का क्या हुआ है बचा हुआ है, तो ए का मान इसमें क्या कर दें पुट कर दें, ठीक है। चलिए तो ये आपको कंफर्म हुआ इतना। चलिए तो मैं रखता हूँ वहां पे, अब यही डी का मान इसमें क्या कर दीजिए, रख दीजिए। तो यहाँ पर लिखेंगे कि समीकरण एक में डी का मान रखने पर, ठीक है, रखने पर यहाँ पर रख दीजिए। तो रखेंगे इसमें तो आपका हो जाएगा एक बटा में क्यू, अब माइनस हो जाएगा पी कोष्टक में वन आ इंटू डी, तो डी के जगह पर कितना है, एक बटा में पी क्यू है। आप पूरे का बाटा कर दीजिए, एक बटा में पी क्यू का मतलब खाली का हो जाएगा या पी, आ काहे कि एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो उतना ही हो जाएगा, आई इजकल टू कितना हो जाएगा ए। आ दोनों का का ले लीजिए, एलसीएम ले लीजिए, तो हाई हो जाएगा पी क्यू एलसीएम होगा, तो क्यू से क्यू कटेगा, बचेगा का पी, आ पी से इसमें गुणा पी, आ माइनस आई हो जाएगा, आई दोनों तो कट जाएगा, एक बचेगा, यानी मल्टीप्लाई कर देंगे वन माइनस इजकल टू कितना हो गया एक। अब मल्टीप्लाई कर दीजिए माइनस से तो माइनस पी हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस कितना वन बटा में पी क्यू होगा, अब बराबर का हुआ ए, आई पी से पी का हुआ कट गए, एक बटा में कितना बचा पी क्यू बराबर कितना ए। देख रहा है ना, यानी कि डी का भी मान वही मिला, डी का भी मान आपका वही मिला, आ ए का भी मान आपका वही मिला, यानी कि दोनों का वैल्यू एक ही है ना, कोई बात नहीं है। बस इसमें रख दीजिए तो हाई टी क्यू हो जाएगा, टी पी क्यू बराबर हो जाएगा ए। तो ए का वैल्यू क्या है, ए का वैल्यू कितना मिला है, एक बटा में पी क्यू मिला है ना, आप प्लस कोष्टक में हाई हो जाएगा पी क्यू आ माइनस वन, आप पूरे का बटा डी का वैल्यू कितना है, एक बटा में पी क्यू, आ एक से इस मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना ही, यानी कि क्या हो जाएगा खाली पी क्यू। आ दोनों का हर समान है, दोनों का हर क्या है समान है, तो ये ऊपर वाला बस वैसे ही रख दो पी क्यू आ माइनस वन। हाँ एगो बात याद रखिएगा, हाँ यहाँ पर यदि माइनस होगा तो माइनस से तुरंत इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक ना, लेकिन प्लस था तो वह मैं वैसे उतार दिया हूँ। आई हो जाएगा क्या पी क्यू, आ इससे आई का हुआ कट गया तो आई हो गया पी क्यू बटा में कितना पी क्यू, यानी कि हाई टी पी क्यू का जो वैल्यू है ये दोनों का होंगे कट जाएंगे, यानी कि बच गया कितना एक। इति सिद्धम, ठीक है। यही आपको क्या करना था, सिद्ध करना था कि ये बताइएगा कि पी क्यू यदि पद निकाला जाए तो वन होगा, यही आपको दर्शाना था ना। आपका क्वेश्चन में दे रखा था कि पी क्यू पद एक होगा, आपसे कह रहा है सिद्ध कीजिए कि पी क्यू पद कितना होगा, एक होगा। तो एक आया कि नहीं आया, तो इति सिद्धम, यही आपको क्या करना था, सिद्ध करना था। तो उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों आपको तो ये अच्छी तरह समझ में आ गया है कि कैसे जो है कि सोल्यूशन कराया गया है। तो इसके बाद हम आपको लेकर चलते हैं इस वीडियो का ये अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार का दूसरा। तो यही प्रोसेस सेम आपको उसमें भी चलेगा, चलिए देखते हैं कैसे होगा वो, ठीक है ना। तो चलिए ये सब चीज़ें आपको अच्छी तरह समझ में आ गई होंगी।
ठीक है, चलिए देखिए सिद्ध करने वाला जब है तो प्रोसेस इसका बढ़ेगा ही, ठीक है ना। PDF में आप देखेंगे तो आपको समझ में उसमें भी अच्छी तरह से आ जाएगा, PDF में भी कहें कि उसमें भी हम जो है कि विस्तार से बताए हैं। चलिए तो हम लोग लेकर चलते हैं आपको दूसरे की तरफ। प्रश्न नंबर जो है कि चौथे का दूसरा देखिएगा क्या है। तो देखिए दूसरा क्या दे रखा है, कह रहा है कि देखिए इसमें भी क्या दिया है, कह रहा है कि किसी समांतर श्रेणी का पीवा पद क्यू, इसमें भी दिया है पी की, की जो है कि क्यू पीवा पद क्यू है तथा क्यूवा पद पी है, तो उसका पी प्लस क्यूवा पद बताइए। आपको बताना है आपका पी प्लस क्यूवा पद पूछ रहा है का, पी प्लस क्यूवा पद आपको यही ना बताना है, वहाँ पद, यानी कि आप तुरंत समझ गए होंगे कि सर आपसे तो, तो ये पूछ रहा है टी प्लस क्यू, यानी कि पूछ रहा है कि कितना होगा। तो इसके लिए आपको क्या क्या चाहिए, ए प्लस एन का वैल्यू है पी प्लस क्यू खुदे है, अब माइनस वन तो फार्मूला में होता है इंटू डी, यानी कि ए और डी का वैल्यू हम लोग निकाल लेना तो आसानी से हम लोग पी प्लस क्यू पद निकाल सकते हैं। ठीक है, यानी कि ए का मान और डी का मान आसानी से निकल जाए तो उसमें रख करके निकाल सकते हैं ना। चलिए तो शुरू करता हूं मैं। हाँ दे रखा है पीवा पद क्यू है, पीवा पद कितना है क्यू, तो लिखेंगे कि टी क्यू बराबर पीवा पद है ना, पीवा पद क्यू, तो पीवा पद कितना है क्यू। ठीक है, आज दूसरी बार क्या दे रहा है, कह रहा है क्यूआ पद पी, उल्टा दे रखा है, क्यूआ पद कितना है पी, तो कह रहा है कि आखिर में क्यू प्लस वहाँ पद आपका कितना होगा। चलिए बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना है। चलिए हर हाल में आपको ए और डी का जो है कि मान तो फाइंड करना है, तो फार्मूले के अनुसार मैं लेकर चल रहा हूँ, तो हाई हो जाएगा टी क्यू बराबर होगा ए प्लस एन, तो एन का वैल्यू पी है, एन का है ना पी माइनस वन इंटू कितना डी, तो high T Q T P का मान पीवा पद था ना, तो टी पी का मान कितना था क्यू, यहाँ पर दे रखा है A plus P minus one I into कितना डी, समीकरण नंबर कितना एक। समझ में आ रहा है ये? ठीक है, अब इसके बाद क्या करना है, इसको जरा इधर भेज दीजिए, तो ये आपका हो जाएगा क्यू, हाई प्लस में था इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा P minus one I into D. ये नहीं कि आई, आई जो है अंदर आपका माइनस है इसको प्लस कर दीजिए, अंदर वाला चेंज नहीं होगा, इसके बाहर वाला गुणांक चेंज हो जाता है। ठीक है, अब बराबर कितना ए, इसको नहीं यहाँ पर मानिए समीकरण नंबर क्या एक। अभी जो है समीकरण नंबर एक जो है कि अभी को जो है कि चौथे का पहले में किया गया वही प्रोसेस से मैं, मैं लेकर चल रहा हूँ। ठीक है, अब इसके बाद दे रखा है कि क्यूआ पद पी है, हाई क्यूआ पद कितना है पी, तो फिर क्यूआ के लिए आइए, तो टी क्यू बराबर दिया है पी, और टी क्यू बराबर फार्मूला से आपका हो जाएगा क्या, देखिए फार्मूले पर मैं पहले रखता हूँ, टी क्यू बराबर हो जाएगा ए प्लस एन का value Q minus one I into कितना डी। ठीक है ना, अब यहाँ से टी क्यू का वैल्यू कितना है पी बराबर ए का वैल्यू कितना है भाई, है ना ए का वैल्यू, तो यहाँ पर रखता हूँ मैं Q minus P minus one I into कितना डी, आई प्लस में है Q minus one into कितना डी। इतना समझ में आया? हाई जरा बेचारे को इधर भेजिए, हाई पी है क्यू को इधर भेज दीजिए, अलग कर दीजिए, ये डी वालों को एक साथ ले लीजिए, तो हाई इधर आ गया तो हाई है ना दोनों बचे, और दोनों बचेगा तो दोनों में से का कॉमन है, दोनों के बाहर डी है, इसमें भी डी है, इसमें भी डी, तो इनको भी डी को भी बाहर निकाल दीजिए कोष्टक से, दोनों बाहर चले गए। अब ये बाहर चला गया, ये बाहर चला गया, तो यही ना दोनों बचे, तो हाई है माइनस बच गया पी माइनस वन आप प्लस क्यू माइनस वन, ठीक है। सेम प्रोसेस आपका चल रहा है यही, अभी पीछे बताए हैं इसका पहला क्वेश्चन। तो p माइनस क्यू बराबर हो जाएगा, मल्टीप्लाई मैं करा दे रहा हूँ, तो माइनस पी हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, प्लस ये क्यू हो जाएगा, आई ये माइनस वन हो जाएगा, इंटू का हो जाएगा डी। और वन से वन का हुआ, कट गया ना, जरा गौर से समझिएगा, इसमें क्या दिया है माइनस क्यू पी माइनस क्यू है is equal to high का है माइनस पी, इसके बाद क्या है माइनस पी है ना, तो प्लस वाला पहले रख लीजिए, प्लस वाला क्या कर दीजिए पहले, तो हाई क्यू हो गया प्लस, हाई माइनस क्या है पी, इंटू कितना डी। हाई समझ में आ रहा है ना, ठीक है। अब लेकिन यहाँ पर एगो चीज है, देखिएगा यहाँ पर कौन सा चीज है भाई, देखिए इसमें है क्यू माइनस पी, इसमें क्यू माइनस क्या है पी है, आ इसमें है पी माइनस क्या क्यू, पी माइनस क्यू है, और इसमें क्यू माइनस पी है, तो इसको या तो पी माइनस क्यू बना दीजिए या तो इसको क्यू माइनस पी बना दीजिए, इसको या तो पी माइनस क्यू बना दीजिए या तो इसको क्यू माइनस पी बना दीजिए, या तो इसको चेंज करना चाहते हैं तो माइनस बाहर निकालना पड़ेगा कॉमन, और इसको चेंज करना चाहते हैं तो इसमें से माइनस बाहर कॉमन निकालना पड़ेगा। किसको चेंज करना चाहते हैं, अब मैं किसी को भी चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, आप लोग भी किसी को चेंज कर सकते हैं, या तो इसको चेंज कर दीजिए या तो इसको चेंज कर दीजिए ताकि एक रूप के हो जाए। चलिए, तो ये पी माइनस क्यू है, अंग्रेजी के अक्षर से पी के बाद क्यू आता है, तो इसको छोड़ दीजिए बेचारे को, इसको आ जाइए, तो यह आपका हो जाएगा पी माइनस क्यू हो जाएगा हाई, इसमें से माइनस कॉमन लेंगे ना तो माइनस लेंगे कॉमन, तो माइनस इसमें से बाहर निकाल दिए तो माइनस माइनस हाई प्लस हो जाएगा, हाई प्लस है पहले से, अब माइनस बाहर जा रहा है तो ये माइनस हो जाएगा क्या क्यू आई इंटू कितना डी। अब तो दोनों एक रूप के हो गए, तो हाई है से क्या होगा कट जाएगा, तो हाई वन बचा ना, कट जाएगा तो वन बचेगा, हाई माइनस है तो माइनस, इसको इधर भेज दीजिए इक्वल टू वन इंटू क्या। अब डी का मान निकल गया, आ यही डी का मान इसमें रख देंगे तो किसका मान निकलेगा, ए का मान निकल जाएगा, ये कंफर्म है ना, ठीक है। अब हम वो मान पुट करते हैं भाई, अब यही लिखेंगे यहाँ पर कि समीकरण एक में d बराबर माइनस वन रखने पर, ठीक है ना। चलिए रख दीजिए यहाँ पे, तो q minus p minus one आ इंटू का मतलब गुणा आ d का वैल्यू एक is equal to ए, ठीक है इतना। इसके बाद मल्टीप्लाई करा दीजिए तो हाई हो जाएगा q, हाई माइनस से माइनस है, माइनस यहाँ पर है तो यहाँ पर प्लस कर देगा, हाई हो जाएगा p minus one is equal to क्या, ठीक है ना। तो ए का मान निकल गया, ए का मान निकला p plus q minus one और डी का मान निकला माइनस वन। तो अब है ना निकालना था, यानी p plus q पद क्या है, तो टी क्यू, यानी p plus q पद के लिए टी पी प्लस क्यू बराबर हो जाएगा a plus p plus p plus p minus one into d, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर अब इसके बाद रखते हैं इसी में p plus क्यू पद आप फाइंड कर रहे हैं तो आपका हो जाएगा ए, तो ए का वैल्यू ये है ना, q plus p minus one आ इंटू, इंटू कहाँ है, ए का वैल्यू रख दिए पूरा ना, आ प्लस आ हाई हो जाएगा p plus q minus one आ इंटू डी, डी का वैल्यू कितना है माइनस वन, तो हेजा रख दो माइनस वन। यहाँ पर आपका हो जाएगा टी प्लस क्यू बराबर हो जाएगा q plus p, q plus p है तो क्या इसको पी प्लस क्यू लिख सकते हैं, लिख सकते हैं सजा करके ना, तो पी प्लस क्यू कर दीजिए सजा करके माइनस वन कर दीजिए, आई देखिए प्लस से माइनस में गुणा माइनस कर देगा, आई हो जाएगा पी कोष्टक में p plus q plus sorry minus है ना माइनस वन। अब देखिए जरा गौर से समझिएगा, ये भी सो टोटल मान ये है, ये भी टोटल मान एक है, एक जैसा दोनों है, लेकिन यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर क्या है प्लस। तो जब दोनों मान समान होते हैं, एक माइनस एक प्लस में होता है तब तो घटता है ना, आई घटेगा तो दोनों का होगा कट जाएगा, यानी कि टी पी प्लस क्यू बराबर कितना मिला जीरो। इतना मेहनत करने के बाद मिला जीरो, कुछ फायदा तो है नहीं, ठीक है। लेकिन आपसे क्या पूछ रहा था, पूछ रहा था कि पी प्लस क्यू पद क्या होगा, यानी पी प्लस क्यू पद आपका क्या होगा, कितना होगा भाई, जीरो होगा, ठीक है। तो मेरे प्रिय छात्रों ये आपका रहा आंसर, क्या रहा आंसर, यानी कि P plus यदि Q पद हम लोग फाइंड करें तो आपका जीरो होगा, कितना होगा जीरो। तो मेरे प्रिय छात्रों उम्मीद हुई कि ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है कैसे मैं सोल्यूशन कराया हूँ। लगभग प्रश्न नंबर चार में दोनों प्रश्नों का जो है कि प्रोसेस सेम था, आ, प्रश्न नंबर तीन में तीनों का प्रोसेस लगभग सेम था, ठीक है। तो आपको उम्मीद हुई कि ये अच्छी तरह से जो भी मैं क्वेश्चन बताया हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आ गया है। और हाँ, अभी तक का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, और हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो वीडियो अच्छा लगा है चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़िएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं आपके लिए नई वीडियो अपलोड करूँ आपको समय से नोटिफिकेशन पहुँचती रहे। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।